असलाम अलेकुम दोस्तों बिंग फालतु के साथ आज एक और इंफर्मेटिव वीडियो लेके आपके पास आया हूँ मैं आज की वीडियो है हाव तो गेट स्टॉंगर सिगनल्स इन यूर सेलफोन तो पर यह बताते हैं आपको जी फ्रेंड्स तो इस वीडियो को बनाने का एक्चुली इसलिए जियन में आया है कि मैं खुद इस वुकत ऐसे एरिया में हूँ कि जहां पर मुबाइल के सिगनल्स कम है या बिलकुल नहीं है तो पहली बात मैं यह आपको बताना चाहूं कि यह वीडियो सिर्फ स्मार्टफोन यूजर्स के लिए है दूसरे जो छोटे सेलफोन होते हैं उसमें तो सिगनल्स आय जाता है एक आदा ठीक है तो चलिए शु है 4G है या आटो पे है तो उसके लिए मैरा आपको मश्वरा यह है कि अगर वो आटो पे है तो भी उसको 2G पे कर दीजिए अगर 3G पे है तो उसको 2G पे कर दीजिए अगर 4G पे है तो भी only 2G पे ही कर दीजिए एक्चली होता क्या है कि हमारे सेलफोन की network mode की setting जो होती है वो आटो पे होती है या 3G, 4G पे होती है तो city के अंदर तो signals catch हो जाते हैं 4G, 3G के लेकिन जैसे आप city से बाहर निकलते हो तो आपके mobile की setting जो है वो 4G, 3G के signal catch करने ही कोशिश करती है तो इसलिए 3G, 4G के signal आते है नहीं out of city तो वहाँ पे फिर आपको problem होती है signal वो 3G, 4G के catch करना होता है आपका cell phone जो के मिलते नहीं है या अगर आटो पे भी हो तब भी बहुत time लगता है उसको 4G, 3G से 2G पे आने में तो अगर आप इसको 2G only पे कर देंगे ना तो आपका mobile phone जो है वो calls के लिए SMS करने के लिए मुसूल करने के लिए कारामद हो जाएगा तो ये common सी problem है जो अकसर लोगों को face करनी पड़ती है तो अगर आप ये कर लेंगे तो आपका mobile जो है वो आप call कर सकेंगे SMS कर सकेंगे लेकिन इंटरनेट नहीं चलेगा इंटरनेट तो edgy चलेगा जो के आपको पता है जितना slow speed होती है वो तो आज के लिए इतना ही अगर वीडियो प के पास IT related android related कोई भी cell phone से related तो प्लीज अपना सवाल comments में डालिए इंशाल्ला आपको जवाब ज़रूर दिये जाएगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में